बिहार में अगले 24 घंटों के दौरान कई जिलों में मौसम में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। राज्य के अधिकांश जिलों में सुबह सुबह ठंड से सिहरन बढ़ गई है। मौसम विभाग के अनुसार अल नीनो इफेक्ट के कारण राज्य में इस साल कड़ाके की ठंड के आसार हैं। वहीं झारखंड में अगले चार पांच दिनों तक आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। देखिए, राजधानी पटना समेत राज्य के अधिकतर भागों में पछुआ हवा के प्रभाव से ठंड का असर बढ़ गया है। पिछले 24 घंटों के दौरान बांका राज्य का सबसे ठंडा स्थान रहा, जहां का न्यूनतम तापमान 11.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं राजधानी पटना की बात करें और साथ ही साथ 19 शहरों के न्यूनतम तापमान में गिरावट रिकॉर्ड की गई है। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों के दौरान पूर्णिया और गया सहित राज्य के उत्तर मध्य और दक्षिण पश्चिम भागों में कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उत्तर पूर्व, उत्तर मध्य और दक्षिण पश्चिम भागों में कुछ स्थानों में सुबह से हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा और राज्य के शेष भागों में हल्के स्तर का कुहासा और धुंध का असर दिखाई देगा। वहीं अगले 48 घंटों के दौरान राज्य के तापमान में कोई विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है। तत्पश्चात अगले तीन दिनों में राज्य के अधिकांश भागों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी की संभावना है। तो देखिए, बिहार के कई जिलों का जो न्यूनतम तापमान है वो 13 डिग्री सेल्सियस के नीचे
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा बीपीएससी यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान perfection IAS, Kumar tower, Boring Road, Patna.
Record किया गया है। राजधानी पटना का 13 डिग्री, गया का 12 डिग्री, औरंगाबाद का 12.5 डिग्री, कैमूर का 12.3 डिग्री, बक्सर का 13.4 डिग्री, वैशाली का 13.5 डिग्री, मोतिहारी का 14.2 डिग्री, गोपालगंज का 14.1 डिग्री, जमुई का 11.7 डिग्री, कटिहार का 16.7 डिग्री और पूर्णिया का 16.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। तो वहीं झारखंड की बात करें तो झारखंड में 30 नवंबर तक आंशिक बादल छाए रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों में के दौरान न्यूनतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। इसके बाद अगले तीन दिन धीरे धीरे तीन से चार डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी। इस दौरान आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। तो कुल मिला जुलाकर आप इसे इस तरीके से समझ सकते हैं कि इस महीने के अंत तक बिहार और झारखंड में ठंड जो है वो अभी के जैसा ही बरकरार रहेगा, लेकिन दिसंबर के माह के दूसरे सप्ताह से ठंड जो है वो अपने शबाब पर आएगा और कुहासे के साथ साथ शीतलहर जो बहता है हवा वो भी दिख सकता है।